आपने का था नोट वंदी पर हम आतंगवाद समाप कर देंगे जिस दिन डी मॉनेटाइजेशन हुआ उसके तत्काल बाद ही आतंगवादियों के पाद से नए नए करारे 2000 के नोट निकले कितने आतंगवादियों आपने उसके बाद समाप किये मैं आपसे कहना चाहता हूँ पूरे तरीके से हम लोगों को आपकी नियत पर भरोसा नहीं है इसलिए हम आप इस बिलका आपत कर देंगे मेरे पार्टी की तरफ से दो विद्वान वकीलों ने बड़े अच्छे ढंग से इस अमेंड संसोधन के बारे में पूरे सदन को बताया है कि किस प्रकार से ये अनकॉंसिटूशनल है और किस प्रकार से ये पूरे तरीके से ये केवल कुछ लोगों को लाब देने के लिए किया गया है मैं इसलिए जो प्रस्ताव आया है कि इसे सेलेक्ट कमिटी में भेजना चाहिए उसका समर्तन करता मानिय उस्वापति महदे जो मानिय चिदामरिम जी ने बात कही है प्रश्ट नियत की हमें इनकी नियत पर संदे है और इसलिए संदे है क्योंकि कॉंगर्ब्रश पार्टीने कभी आतंगवाद के साथ समझथाने किया और यह कानून भी कॉंगर्रश पार्टीन इसलिए लाई थी इसलिए लाई थी ताकि इस आतंगवाद के खिलाप लड़ाए लड़ सकें दो बार आप लोगों ने समझवता किया है रुबिया साइद जी को छुड़ाने के लिए और इंडियन एरलाइन्स में मसूत अजर्क मसूत को छुड़ाने के लिए आप ने समझवता किया है कॉंगनेस पार्टिय ने कभी समझवता नहीं किया है हम लोगों ने खोया है इंद्रा जी को खोया है राजीव जी को खोया है बेयां सिंग जी को खोया है हम लोगों ने कभी समझोता नहीं किया मान्ये ग्रहमंत्री जी इस बात को समझ लीजिए मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि आपके संचोधन जहां आतंगवा से लड़ने का है हमें कोई आपति नहीं हम समर्थन करते हैं लेकिन हमें आपति इस बात की है कि जब से आपकी सरकार आई है एनाईए के काम काज में फर्क पड़ गया है आपने जितने भी अभी केस आए हैं उसमें नाइन्टी फाइट परसंट जिसमें कन्विक्शन हुआ है एनाईए के जो चार्शीट किये गए जिसमें फैसला हुआ है तीन फैसलों में अपरादी बरी हुए हैं कौन-कौन से हैं समझावता एक्सप्रेस मैका मस्जिद अजमेर दर्गा शरीफ तीनों में अभी बरी हुए हैं और मैं आप बताना चाहता हूं कि रोहनी सेलियान स्पेशल प्रोजेक्यूटर आफ एनाईए उन्होंने एफिडेविट दिया था कि मुझ पर दबाव डाला जा रहा है एनाईए के स्पी सुहास वर के द्वारा कि इसमें जल्दबाजी नहीं करो हमें आपकी नियत में भरोसर नहीं है माननी ग्रामंत्री जी मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि जिन केसेज में समझाओता एक्स्प्रेस मक्का मस्जिद और एजमेर बलास में जो लोग बरी हुए हैं आपने उसमें अपील तो ने की एनाईए ने अपील तो ने की उनके क मैं आपसे अन्रोत करना चाहता हूं कि मैं हमना इस बात को मानते हैं कि आतंगबाद का ना धर्म होता है ना जाती होती है लेकिन ये भी पताना चाहता हूं आप लोगोंने हमेशा एक धर्म के लोगों की खिलाफ एक माहौल बनाया है कि ये सब आतंगबाद से जुड़े लोग हैं लेकिन मैं आपसे पूछना चाहता हूँ एना एक की मोस्ट वॉंटेड लिस्ट में पहले तीन नाम कौन से हैं पहला नाम है लक्षमन राओ उर्फ गनपती लिफ्टिंग एक्स्टिमिस्ट दूसरा नाम है रामचंद कलंग सरा दस लाग का उन पर आज रिवार्ड है जिसे नाम है संदीब दांगे दस लाग का रिवार्ड है ये कौन से संगटन से संबंदे थें गरह बंती जी आपको मालूम है मुझे बताने की आवश्यक्ता नहीं है और अगर मैं बता दूँगा तो आप सब लो नाराज हो जाएंगे अगर आप चाहते हैं तो राश्टी स्वेमिस्वेख संग के ये कारे करता रहें दोनों के दोनों और यहीं नहीं है अब जो आतंगवाद के आज भी अभ्यूक्त है उसको मानिय ग्रह मंत्री जी भारती जनता पार्टी के अद्धिश के नाते उसको उम्मीदवार बनाते हैं और वो आज लोगसभा सदस हैं और साथ में मैं पूछना चाहता हूँ कि क्या शेडियूल उनके लिए उनके लिए उनके लिए क्या शेडियूल फाइव लगाया जाएगा मैं आपके बोलना चाहता हूँ मैं आपके पूछना चाहता हूँ कि शेडियूल फाइव उनके लिए रखिये जो लोगसभा के सदस और विधान सभा के सद्यस अव्यक्तोत आतंगवाद के उनके लिए शेडियूल फाइव कामेंट में लेके आईए मानियत दक्ष्माद सभाबती महदे बात वही होती है नियत हमें दुख इस बात का है कि आज आज आपके लोग आपके प्रतिनिदी नाथूराम गोटसे को देश भक्त कह रहे जो पहला आतंगवादी था आजाद भारत में उसको आप देश भक्त कहते हैं हम लोग की नियत पर आपकी नियत भरोसा नहीं है मानियू ग्रह मंतरी जी मैं आपसे कहना चाहता हूँ उसी के साथ साथ अभी जैसा इन्हों ने बताया अर्बन मैक्सिलिजम की एक बात आ और आप जो एक पार इनका फोन नंबर उनके पास था जनाब मेरा फोन नंबर राजसभाग कि वेबसाइट पर था और मेरा नाम जोड़ा गया कि उनके पास बेरा फोन नमबर था वाविक है जो इनोंने कहा है इफ प्सेंटर गोवर्मंट बिलीवस सबसे मैं से कहना चाहत हूँ कि सबसे पहले आप मुझे ही उसमें डालेंगे मुझे भरोसा है आपकी बात आप में का था नोट बंदी पर हम आतंगवाद समाप कर देंगे जिस दिन डी मॉनेटाइजेशन हुआ उसके ततकाल बाद ही आतंगवादियों के पाद से नए नए करारे दोजार के नोट कितने आतंगवादी आपने उसके बात समाप किये मैं आपसे कहना चाहता हूँ पूरे तरीके से हम लोगों को आपकी नियत पर भरोसा नहीं है इसलिए हम आप इस बिल का आप विरोध करते हैं मैं यहाँ तक यह भी कहना चाहता हूँ कि माननी उसवापती महुदे माननी ग ग्रेव भाग ने सिकुरिटी का रिव्यू किया और सिकुरिटी रिव्यू में आचायर प्रमोट कृष्णम जिनके उपर उनका थ्रेट है उनको आपने सिकुरिटी वापस ले लिए प्रताब बाजवा माननी संसर सदस हमारे राजसभा के जिनके पिता आतंगवाद के शि मिलिटेंस को कंट्रोल करने के लिए होम मिनिस्टर के नाते जिल्नों ने पूरी अपने जान जोके में डाली थी उनको आपने सिग्रेटी विड़ा कर ली माननी स्वावती मौदे मैं माननी ग्रह मंतरी से अन्रोथ करना चाहता हूं कि आप जिस कुर्सी पर बैठे हैं सर्दा कोशी कर दीजे नडडाजी की भारती जनता पार्टी का भारती भारती जनता पार्टी हम हमारा कर लेंगे मानि इंजावती मौदे हमें विश्वास नहीं है भारतिय जन्ता पार्टी के नेता के रूप में ये ग्रामंत्री जी पूरे तरीके से राजने तिक धंक से काम कर रहे हैं हम इस बात अपति करते हैं मैं आप इतने अरूर्थ करूंगा कि आज बात विश्वास की है नरेन मोदी जी जहां कहते हैं सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास वो खुले आप इस बात को कहते हैं मुसल्मानों का विश्वास हमें प्राप करना है लेकिन अगर ट्रिपल तलाट में आपने मेरा सुझाव मेरा प्रस्ताव अमेंडमेंट मान लिया होता तो उन कि कमी, इसलिए हैं, क्योंकि आपका सोच जो है विभाजित है इंक्लूजिव नहीं है, बांटने वाला है, क्योंकि पूरी बुनियाद आपकी विचारधारा की बांटने की है, हिंदू और मुसल्मानों में खाई परविश्वास नहीं करते हैं, और इसलिए हम आपका एक मिनट का समय खतम हुआ बहुत खत्म हो गया बहुत खत्म हो गया हमें दिया समय खत्म हो गया दस मिनट पर